नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। दोस्तों, Protected Areas in News वाला सीरीज हमने शुरू किया था कल, इसका पार्ट टू वीडियो है ये। आज हम कवर करेंगे Karnataka and Goa. Karnataka and Goa में जितने भी इंपॉर्टेंट Protected Areas है वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे एंड इंपॉर्टेंट Protected Areas जो न्यूज़ में थे वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। देखिए दोस्तों, सबसे पहले एक न्यूज़ देखते हैं। देखिए, सोलह pumps to quench Bandipur animals thirst. तो इस तरह की न्यूज़ Karnataka में, Goa में से कई सारे जो इंपॉर्टेंट Protected Area से आते रहते हैं। अब देखिए, इसमें बंदीपुर, बंदीपुर जो Karnataka का एक इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व भी है, नेशनल पार्क भी है, उसके रिगार्डिंग एक न्यूज़ आया था। दूसरा न्यूज़ देखिए, Karnataka eleventh olive ridley nesting site recorded off Kundapur. आप देखिए, एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इंपॉर्टेंट न्यूज़ इसलिए है, आप देखिए, आपको पता है ओलिव रिडली सी टर्टल्स के बारे में। मैंने आपको कल के वीडियो में, पार्ट वन वीडियो में ओलिव रिडली सी टर्टल्स की टर्टल्स के बारे में बताया था। Basically Indian Ocean, Pacific Ocean जैसे वार्म वाटर्स में सी टर्टल्स होते हैं। सी टर्टल्स में सबसे छोटा स्मॉलेस्ट सी टर्टल ब्रीड है ओलिव रिडली, और हमारे मैक्सिमम ये नेस्टिंग के लिए आते हैं इंडिया का ईस्टर्न कोस्ट में, ठीक है, उड़ीसा में, आंध्र प्रदेश में, चेन्नई में, पौंडीचेरी में, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में। तो इस तरह ईस्टर्न कोस्ट में ज़्यादा दिखता है। पर इस न्यूज़ से आपको क्या पता चला कि Karnataka में भी है, ठीक है, तो वेस्टर्न कोस्ट में भी है। तो इस तरह की क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा सकता है, इसलिए बोल रहा हूँ। तो कुंदापुर बीच कहाँ पे है? Karnataka में वेस्टर्न कोस्ट में, ठीक है, नियर टू उडुपी। और क्या न्यूज़ है अब देखिए, और एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है, over six thousand Jenu Kuruba Adivasi in Karnataka begin indefinite protest against tiger reserve. अब देखिए, ये एक न्यूज़ काफ़ी दिन से चल रहा था, इसमें से हमें क्या पता चल रहा है कि जेनु कुरुबा आदिवासी ये क्या है, एक इंपॉर्टेंट ट्राइबल पॉपुलेशन है। देखिए, Nagarhole tiger reserve in Karnataka में six thousand Jenu Kuruba Adivasi have been mounting a strong resistance against the tiger reserve. देखिए, नागरहोली टाइगर रिजर्व के अगेंस्ट जेनु कुरुबा आदिवासी काफी दिन से प्रोटेस्ट कर रहा है। अब देखिए, जेनु कुरुबा आदिवासी न्यूज में है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। देखिए, इनके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स में इधर लिखा हूँ। Jenu Kuruba are a tribal group from the Nilgiris numbering around thirty seven thousand. तो नीलगिरीज एक बायोस्फीयर रिजर्व है, इंडिया का सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व है, ये मैंने बोला था, and UNESCO world heritage site भी है। They are concentrated in Kodagu and Mysore districts of Karnataka. Jenu means honey in Kannada. तो हमें यह पता चल रहा है कि ये जो कुरुबा आदिवासी का मेन नेचर ऑफ वर्क क्या है, हनी कलेक्टिंग है, ठीक है। ये हनी कलेक्ट करते हैं फॉरेस्ट में से। एंड आपको मैं बताऊं, हनी एक माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी है, ध्यान दीजिएगा जी, मैं काफ़ी काफ़ी बार आपको बताया हूं।
Their traditional occupation as collectors of honey in the forest. In the early 20th century, they lived in huts and forest and cultivated. देखिए वो सब ठीक है। आपकी starting from the 1970s and continuing today, many of the Jenu Kurubas have been evicted from their homes due to conservation measures in the various tiger reserves of the Nilgiris like Nagarhole and Bandipur. अब देखिए दोस्तों, ये लोग क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं ये भी मैं बता देता हूँ। देखिए, जब कोई एरिया टाइगर रिजर्व डिक्लेयर करते हैं ना, तो मैक्सिमम पॉपुलेशन को उधर से उधर से हटाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि टाइगर को फ्री घूमने के लिए, इसलिए तो टाइगर रिजर्व बनाते हैं ministry of environment and forest जो है। इसलिए इसके अगेंस्ट ये जेनू कुरुबा आदिवासी फाइट कर रहे हैं, क्योंकि उनका काम ही है फॉरेस्ट में घुस के हनी कलेक्ट करना, इनकी मेन इनकम है, तो इनके अगेंस्ट ये प्रोटेस्ट कर रहा है। अब ये न्यूज़ में इसलिए जेनू कुरुबा आदिवासी सबसे पूछे तो ये कहाँ का है, नीलगिरी एरियाज में मैक्सिमम Karnataka में दिखता है और 37,000 से करीब इनके पॉपुलेशन है, तो ये सब डिटेल्स है, ठीक है। अब क्या है दूसरा न्यूज़, देखिए Goa youth writes to chief justice of India Bobde, ये भी एक न्यूज़ आया था दोस्तों, आपको पता है काफ़ी न्यूज़पेपर्स में आर्टिकल आया था Goa में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ प्रोजेक्ट्स प्लान चल रहे हैं, इसके अगेंस्ट Goa के एनवायरमेंटलिस्ट ने काफ़ी प्रोटेस्ट किए थे, इवन सीजीआई को भी लेटर वगैरह लिखा था। इसलिए Goa के जितने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, नेशनल पार्क से न्यूज़ में था, क्योंकि Goa एक छोटा स्टेट है, एयरली यूनियन टेरिटरी भी है, अभी यूनियन टेरिटरी नहीं है, पहले यूनियन टेरिटरी था। अब देखिए Goa में जो इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के थ्रू ये प्रोजेक्ट चल रहा था, ठीक है। अब देखिए dozens of youth from Goa have been urged Chief Justice of India S A Bobde to protect Goa's precious wildlife ecosystem, especially in and around Mollem National Park and Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary, which they claim are threatened by the three projects related to road and rail expansion. अब देखिए Goa से Karnataka में ये कोल वगैरह ट्रांसफर ट्रांसपोर्ट करने के लिए और बहुत कुछ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स प्लान चल रहा है गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है जिसमें रोड क्रिएट होगा एंड रेलवे लाइन्स कंस्ट्रक्ट होगा, ये सब Goa के इंपॉर्टेंट Protected Areas है, जैसे Bhagwan Mahavir wildlife sanctuary, Mollem national park, इसके थ्रू बन रहा है। तो ये भी न्यूज़ में था, तो मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ये जो न्यूज़ मैं अभी आपको बता रहा हूँ ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Mollem national park, Bhagwan Mahavir wildlife sanctuary is very very important, ठीक है। अब देखिए Bhagwan Mahavir national park and Bhagwan Mahavir wildlife sanctuary together form the largest protected area of the state. देखिए दोस्तों Goa का मैक्सिमम एरिया कवर कर लेते हैं ये जो Bhagwan Mahavir national park and Mahavir wildlife sanctuary जो है, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट Protected Areas है महाराष्ट्र, सॉरी Goa एंड Karnataka में, वो हम अलग से डिस्कस करेंगे, राइट। अब दोस्तों Bhagwan Mahavir sanctuary and Mollem national park के बारे में थोड़ा डिटेलली जानते हैं, क्योंकि ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है। देखिए Bhagwan Mahavir sanctuary and Mollem national park is a 240 square kilometres protected area located in the Western Ghats of West India in Sangam taluk Goa along the eastern border with Karnataka. तो आपको Goa में भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इधर दिख रहा है, आपको दिख ही रहा है Goa का ईस्टर्न साइड में, जहां वो Karnataka के साथ अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है, राइट। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा।
Area is situated near the town of Mollem, 57 kilometre east of Panaji, state capital of Goa. तो ये जो पनाजी है Goa का स्टेट कैपिटल, उधर से 57 किलोमीटर ईस्टर्न साइड में है ये जो सैंक्चुरी है नेशनल पार्क। अब देखिए important thing, national highway 4 alpha divides it into two parts and the Mormugao Londa railway line passes through the area. अब देखिए मैंने बोला था गवर्नमेंट का प्लान है नेशनल हाईवे 4 अल्फा को डेवलप करने का एंड मरमुगाओ लोंडा रेलवे लाइन का एक्सपेंशन भी प्लान है, क्योंकि Goa से Karnataka में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट वो प्लान कर रहा है ट्रांसपोर्टिंग के लिए। अब देखिए दोस्तों, इसकी वजह से Bhagwan wildlife sanctuary and Mollem national park के बहुत एरियाज डिस्ट्रॉय होंगे, फॉरेस्ट एरियाज बेसिकली, इसलिए एनवायरमेंटलिस्ट ने इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया था, काफ़ी न्यूज़ में भी रहा है। अब देखिए इसमें से आपको पता चला है नेशनल हाईवे 4 अल्फा के बारे में, जो बेलगाम अनमोड पोंडा पनाजी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि यूपीएससी पर्सपेक्टिव में जब भी कोई एरिया से न्यूज़ आता है हमें चारों तरफ सोचना पड़ेगा, राइट। अब देखिए नेशनल हाईवे 4 अल्फा कौन सा आपको पता चल गया। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए नेशनल हाईवे 4 कहाँ से कहाँ तक है। अब देखिए और एक important statement, it contain several important temples dating to the Kadambas of Goa. Kadambas of Goa के बारे में आपको हिस्ट्री में पढ़ाया था हर्षित सर ने स्पेक्ट्रम में भी। तो होम टू वाटरफॉल्स भी है, Dudh Sagar falls and Tambdi falls. देखिए दोस्तों Dudh Sagar falls and Tambdi falls Goa में है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान दीजिएगा। एंड देखिए parkland is also home to a community of nomadic buffalo herders known as Dhangar. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट मैं यही बोलूंगा दोस्तों, यूपीएससी पर्सपेक्टिव में आपसे पूछ सकता है Dhangar nomadic buffalo herder community है, ये कौन से स्टेट से बिलोंग करता है, तो आप लिख सकते हो धनगर, सॉरी Goa, तो Goa से बिलोंग करते हैं Dhangar nomadic buffalo herders community, right. अब दोस्तों Karnataka एंड Goa का इंपॉर्टेंट Protected Areas के बारे में डिस्कस करते हैं। शुरुआत करते हैं Karnataka से। सबसे पहले नेशनल पार्क्स इन Karnataka, देखिए टोटल 5 है। Bandipur national park, Bannerghatta national park, Kudremukh national park, Nagarhole national park and Anshi national park. Map आपको इधर दिख ही रहा है, बंदीपुर नेशनल पार्क आपको इधर दिख रहा है, ठीक है, यह है बंदीपुर नेशनल पार्क, वो एक टाइगर रिजर्व भी है, ध्यान दीजिएगा। बन्नेरघट्टा नेशनल पार्क आपको साउथ Karnataka में इधर दिख रहा है। कुद्रेमुख नेशनल पार्क आपको इधर दिख रहा है। नागरहोली नेशनल पार्क अगेन आपको साउथ Karnataka में दिख रहा है। एंड अंशी नेशनल पार्क जो है वो नॉर्थ Karnataka में है, जैसे Goa के पास है। ये जो दंडेली लिखा है ना, दंडेली अंशी टाइगर रिजर्व, ये है दोस्तों अंशी नेशनल पार्क, राइट। अब दोस्तों important tiger reserves in Karnataka, सबसे पहले बंदीपुर टाइगर रिजर्व। बंदीपुर एक नेशनल पार्क भी है, आपको इधर दिख रहा है बंदीपुर टाइगर रिजर्व, जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक पार्ट है। भद्रा टाइगर रिजर्व आपको कहाँ दिख रहा है, भद्रा टाइगर रिजर्व दिख रहा है आपको। एंड दंडेली अंशी टाइगर रिजर्व, ये है दोस्तों दंडेली अंशी टाइगर रिजर्व, इसको काली टाइगर रिजर्व भी बोलते हैं, ठीक है। And Nagarhole tiger reserve again इधर आपको दिख रहा है Nagarhole tiger reserve. And Biligiri Ranganatha temple tiger reserve, इसको B R T tiger reserve भी बोलते हैं दोस्तों, आपको इधर दिख रहा है, राइट।
अब दोस्तों wild life sanctuaries in Karnataka, total 30 wild life sanctuaries है Karnataka में। इतने सारा नाम याद रखना थोड़ा सा मुश्किल है दोस्तों, मुझे पता है, फिर भी देखो आप ऐसे पढ़ो कि जब आपको ऑप्शंस में दिखे तो आपको रिलेट करना ही होगा कौन सा स्टेट से वो बिलोंग करते होंगे। और ऊपर से जितने भी इंपॉर्टेंट एरियाज जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास जो न्यूज़ में है, कोई ट्राइबल पॉपुलेशन प्रोटेस्ट कर रहा है या काफ़ी न्यूज़ में कोई एरिया है, कोई गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट आ रहा है, तो वो सब इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। पर यूपीएससी का कोई भरोसा नहीं है, ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है ऐसे ही क्वेश्चन पूछना है। आजकल 2-3 साल से प्रीलिम्स का क्वेश्चन पेपर देखने से ऐसा लगा है करंट अफेयर से रिलेटेड ही पूछते हैं, पर ऐसा भी हिस्ट्री है यूपीएससी का जो कहीं करंट अफेयर से कोई रिलेशन नहीं है, ऐसे भी स्टैटिक क्वेश्चन पूछता है, राइट। अब देखिए एक बार मैं आप, आपके लिए पढ़ लेता हूँ और जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे उसके बारे में मैं थोड़ा एम्फोसिस करके बोलूँगा। Adichunchanagiri wild life sanctuary, Arabithittu wild life sanctuary, Attiveri wild life sanctuary, Bhadra wild life sanctuary, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इधर एक टाइगर रिजर्व भी है। Bhimgad wild life sanctuary, Biligiri Rangaswamy temple wild life sanctuary, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इधर भी एक टाइगर रिजर्व है। ब्रह्मगिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अब देखिए दोस्तों जितने भी एरियाज गिरी या हल्ली ऐसे बंद होता है ना, वो मैक्सिमम Karnataka से रिलेट करते हैं। मैक्सिमम बोला मैंने, 100% नहीं बोल सकता क्योंकि कुछ एरिया से Karnataka आंध्र प्रदेश से, Karnataka तमिलनाडु से बॉर्डर एरिया से, वो हो सकता है वो एरिया तमिलनाडु में होगा या आंध्र प्रदेश में होगा और वो एरिया का नाम भी गिरी या हल्ली से एंड होगा। तो ऐसे आप 100% बोल नहीं सकता, पर इतना तो है मैक्सिमम जो गिरी हल्ली वगैरह एरिया जो होता है वो Karnataka में से होता है, ठीक है। तो ब्रह्मगिरी हो गया। कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है Karnataka का। Chincholi wild life sanctuary Dandeli, Dandeli भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि दंडेली में टाइगर रिजर्व है, मैंने आपको बोला था। अंशी नेशनल पार्क भी है एंड काली टाइगर रिजर्व भी है, ठीक है। अंशी एंड काली ध्यान दीजिएगा। Daroji bear wild life sanctuary. अब देखिए दोस्तों कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम के साथ पर्टिकुलरली एक एनिमल के नाम जुड़ा होगा, वो उस एनिमल को ज़्यादा प्रायोरिटी देके कंसर्व करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो Daroji bear wild life sanctuary, Ghataprabha bird, Ghataprabha bird को कंसर्व करते हैं wild life sanctuary, Gudavi wild life sanctuary, Gudekote sloth bear, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनिमल का नाम अटैच्ड है। Malai Mahadeshwara, Melkote temple, Mookambika wild life sanctuary. देखिए दोस्तों मूकाम्बिका साउथ इंडिया में, Karnataka में कोल्लूर करके एक जगह में एक बहुत ही फेमस टेम्पल है, देवी टेम्पल है, ठीक है। तो ये टूरिज्म डेस्टिनेशन भी है, एक पिलग्रिमेज एरिया भी है, तो कोल्लूर मूकाम्बिका टेम्पल ध्यान दीजिएगा, तो मूकाम्बिका नाम का एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। नुगु वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, पुष्पगिरी, देखिए अगेन गिरी आ गया, तो गिरी नाम मैक्सिमम रिलेट करता है Karnataka से। Pushpagiri wild life sanctuary, Ranebennur blackbuck wild life sanctuary. अब देखिए इधर ब्लैक बक आ गया, ब्लैक बक काफी फेमस एनिमल भी है, आपको पता है बॉलीवुड सेलिब्रिटी के साथ ब्लैक बक का नाम जुड़ा है, उसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलूँगा। Ranganathittu bird wildlife sanctuary, देखो ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। Ramadevara Betta vulture wildlife sanctuary, देखो एक Ramadevara Betta vulture wildlife sanctuary, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। रंगयाना दुर्गा फोर हॉर्न्ड एंटीलोप, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनिमल के नाम जुड़ा हुआ है। शरावती वाली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि शरावती रिवर भी है। आपको पता है शरावती रिवर में एक इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स भी है, वो कौन सा है आप मुझे बताइए। Very important waterfalls in India, not even in South India. Shettihalli wildlife sanctuary, देखिए इधर हल्ली आ गया तो हल्ली आप Karnataka से रिलेट कर सकते हो। Someshwara wildlife sanctuary, Talakaveri wildlife sanctuary, Talakaveri Kaveri river का सोर्स भी है तो तलक कावेरी भी इंपॉर्टेंट हो गया। Jogimatti wildlife sanctuary, Timlapura wildlife sanctuary and Yadahalli Chinkara wildlife sanctuary, right. अब दोस्तों protected areas in Goa very very important दोस्तों, ध्यान दीजिएगा क्योंकि Bhagwan Mahavir wildlife sanctuary and Mollem national park already news में है। कोई जरूरी नहीं है उन्हीं दो Protected Areas के बारे में क्वेश्चन पूछे। Goa में जितने भी Protected Areas है सारे हमारे लिए एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। देखिए एक ही नेशनल पार्क है Mollem national park. Mollem national park के बारे में आपको पहले ही बता दिया मैंने, 1992 में ऐसे नेशनल पार्क को एस्टैब्लिश किया था। इधर आपको मोलम नेशनल पार्क दिख रहा है, उसके आसपास आपको दूध सागर फॉल्स भी दिख रहा है। अब important wildlife sanctuaries in Goa कौन कौन सा है, देखिए Netravati wildlife sanctuary actually south Goa में, ये जो है नेत्रावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का एरिया है, मैप में लिखा नहीं इसलिए मैं लिख रहा हूँ। मादे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नॉर्थ साइड में, ये है मादे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, ये एरिया में है। और कौन सा है भगवान महावीर सेंचुरी, इसके बारे में तो काफी कुछ मैंने आपको बता दिया, ये है भगवान महावीर सेंचुरी, इसके साथ में मोलम नेशनल पार्क भी है। कोटिगाओ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको साउथ Goa में एकदम सदर्न मोस्ट टिप में दिख रहा है। बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास ही है Bondla wildlife sanctuary. And Salim Ali bird sanctuary, sorry दोस्तों ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं है, एक्चुअली एक बर्ड सेंचुरी है। डॉक्टर सलीम अली एक फेमस ऑर्निथोलॉजिस्ट है इंडिया का, ये doctor Salim Ali bird sanctuary Goa में है। अब देखिए और एक चीज मैं आपको बताऊं, सलीम अली जो डॉक्टर सलीम अली एक ऑर्निथोलॉजिस्ट था, उनके नाम पे और एक बर्ड सेंचुरी इंडिया में, वो है केरला में, ठीक है। केरला में तट्टेकाड करके एक जगह है, एक बर्ड सेंचुरी है, उसका नाम भी doctor Salim Ali bird sanctuary है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा केरला में एंड Goa में डॉक्टर सलीम अली के नाम पे बर्ड सेंचुरी है। तो Goa में कितने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है? Netravati, Mhadei, Bhagwan, Cotigao and Bondla. And national park एक ही है मोलम नेशनल पार्क, एंड कोई टाइगर रिजर्व नहीं है Goa में, राइट। तो दोस्तों दैट्स एंड ऑफ इट. ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स के थ्रू बता दीजिएगा। मेरे वीडियो बनाने के तरीके में कोई इंप्रूवमेंट चाहिए, आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत है तो मुझे बेफिक्र बता दीजिएगा, मैं उसे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करूँगा। अगले वीडियो में नया एक स्टेट लेके आएंगे, उसके Protected Areas जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है वो भी डिस्कस करेंगे। इस तरह पूरे स्टेट्स को Prelims के पहले हम कंप्लीट करेंगे दोस्तों। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Till then bye bye, have a nice day.